हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बुरांश के फ्रेश फ्रेश फूल, जिसके हम चटनी बनाएंगे। इसके लिए हम सबसे पहले ये जो फूलों में वाइट पार्ट है इसको हम अलग कर देंगे और हमें सिर्फ पंखुड़ियाँ यूज़ करनी है। इसी तरह से हम सारे फूलों के ये वाइट जो पार्ट है इसको हम हटा देंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमने सारी पंखुड़ियाँ इकट्ठा कर ली हैं। तो अभी हम इन सारे फूलों को मिक्सिंग जार में डालेंगे और इसके बाद हम इसमें डाल देंगे थोड़े से पुदीना के पत्ते और अब हम डाल देंगे इसमें थोड़ी सी हरी धनिया और 2 हरी मिर्ची हम इसमें ऐड कर लेंगे। एक छोटा चम्मच नमक हम इसमें डाल देंगे, 1/4 चम्मच हम इसमें डाल देंगे जीरा और लास्ट में हम इसमें ऐड कर देंगे आधे नींबू का रस। अभी इसमें सारी चीज़ें ड्राई हैं तो इसके लिए हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और इसके बाद इसको हम मिक्सिंग जार में अच्छे से पीस लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमने चटनी को एकदम अच्छे से पीस लिया है और अभी हम इसको एक बाउल में सर्व करेंगे। और ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमारी बहुत ही गुणकारी और बहुत ही स्वादिष्ट बुरांश के फूल की चटनी बनकर तैयार हो गई है। तो आप भी इस चटनी को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए कि आपको कैसी लगी चटनी। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें friends. Thank you for watching.